नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पे वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ मैं कि क्या नौकरी में तरक्की की जा सकती है और अगर की जा सकती है तो कैसे। वैसे तो मैं हमेशा रिकमेंड ये करता हूँ कि नौकरी की एक सीमा होनी चाहिए, कुछ समय सीमा होना चाहिए, उसके बाद आप नौकरी ना करें, उसके बाद आप Business में सेटल हो जाएँ, ट्रांसफर कर लें अपने आप को, आहिस्ता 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 लेन चेंज कर लें। लेकिन फिर भी कई लोग कहते हैं नहीं साहब मैं तो नौकरी ही करना चाहता हूँ, मैं तो नौकरी में ही तरक्की करना चाहता हूँ, तो क्या कुछ ऐसा हो सकता है कि जिसमें मैं Job में रहकर तरक्की कर सकूँ? हाँ तो हो सकता है। मैं चार पाँच नियम बताता हूँ। सबसे पहला नियम तो यह है, आप में ऐसा क्या है कि आपको नौकरी पर हमेशा रखा जाए? ऐसा कौन सी बीमारी है जिसका इलाज आपके पास है? कंपनी की ऐसी कौन सी समस्या है जिसका समाधान आपसे बेहतर कोई नहीं कर सकता? यदि कुछ ऐसा है तो यकीन मानिए कंपनी आपको रखेगी और आपको तरक्की भी देगी। लेकिन यदि आप नॉर्मल काम करते हैं, आपका काम कुछ ऐसा है कि आपकी जगह कोई भी और आ सकता है, कभी भी आपको रिप्लेस किया जा सकता है, तो पूरी पूरी संभावना है कि जैसे जैसे आपकी तरक्की होती चली जाएगी, एक दिन आप कंपनी पर बर्डन बनने लगेंगे और कंपनी ज्यादा सैलरी देने की स्थिति में नहीं होगी और नए लोग आपसे ज्यादा मेहनत करने को तैयार होंगे आपसे कम पैसे पर, तो कंपनी आपको निकाल देगी। तो आपको क्या करना है? इररिप्लेसेबल बनना है, आपकी जगह कोई ले ही ना पाए। कंपनी में कोई ऐसा टैलेंट, कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी समस्या जिसका समाधान केवल आपके पास हो। नहीं है तो आज से ही शुरू करिए। जो भी Job कर रहे हैं, जहाँ पर भी कर रहे हैं, उसमें आप इररिप्लेसेबल तब होंगे जब आपके बिना काम नहीं चल रहा होगा या आपसे बेहतर कोई काम करने की स्थिति में उस पैसे में ना हो जितना पैसा आपको मिल रहा है। बड़ी-बड़ी कंपनियों के जो सीईओज होते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनी में जो डायरेक्टर्स अपॉइंट किए जाते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनी में जो मैनेजर्स अपॉइंट किए जाते हैं, वो देखिए उनके पास कुछ की फीचर्स होते हैं, उनके पास कुछ खास टैलेंट होता है और वो इररिप्लेसेबल हो जाते हैं, तो हर कंपनी उनको लेना चाहती होती है और कोई भी कंपनी उनको छोड़ना नहीं चाहती होती। वो क्या करते हैं? वो अपनी मर्जी से नौकरी चेंज करते हैं, लेकिन उन्हें निकाला नहीं जाता। क्यों? क्योंकि उनके पास कुछ ऐसे आइडियाज हैं, कुछ ऐसा थॉट प्रोसेस है, और ये आइडिया पुराने वाले नहीं है, हर दिन कुछ नया आ रहा है। नई नई समस्याएँ तो नए समाधान, समस्या नहीं आ रही तो ग्रोथ के लिए आइडियाज, थॉट्स, काम पे काम को करने का तरीका, काम को बदल दिया गया, ये काम ऐसे नहीं ऐसे किया जा सकता है, ये काम ऐसे नहीं ऐसे किया जा सकता है, काम के शॉर्टकट निकाल दिए। और जब जब आप इस तरह के व्यक्ति होंगे, जब आप इररिप्लेसेबल हो जाएँगे, तो आपको हटा पाना मुश्किल होगा और फिर, फिर आपकी तरक्की भी होगी, ग्रोथ भी होगी, आप आगे बढ़ रहे होंगे। दूसरा काम, यदि आपको नौकरी में तरक्की करनी है, क्या करिए? हर दिन कुछ नया सीखते रहिए। जी हाँ, यदि आपने सीखना बंद किया नौकरी में नहीं, जीवन के किसी भी फील्ड में, इंसान की ग्रोथ केवल तब तक होती है जब तक वो सीख रहा होता है। एक बार आपने सीखना बंद किया तो यकीन मानिए आपकी ग्रोथ भी रुक जाएगी।
यदि आप चाहते हैं कि आप ग्रो करते रहें, यदि आप चाहते हैं आप तरक्की करते रहें, तो आप सीखते रहिए। तय करिए हर दिन कुछ नया सीखना है। जिस फील्ड में आप काम कर रहे हैं उस फील्ड से रिलेटेड सीखना है, जो नौकरी आपकी उससे रिलेटेड सीखना है, जिस फील्ड में आपकी कंपनी काम करती है उससे रिलेटेड सीखना है, या कुछ भी ऐसा सीखना है जिससे कि कंपनी को फायदा हो सके, आपको फायदा हो सके। और यदि आप ग्रो कर रहे होंगे, यदि आप कुछ नया सीख रहे होंगे, यदि आप हर दिन तरक्की कर रहे होंगे, अपने स्तर पर अपने स्तर को बढ़ा रहे होंगे, तो कंपनी को भी आपकी वैल्यू करनी पड़ेगी। और यदि नहीं भी करेगी कंपनी तो आपको अफसोस नहीं होगा, आप छोड़कर जा सकते होंगे क्योंकि आपके पास और 10 ऑफर होंगे। आप काबिल हैं, आप टैलेंटेड हैं, आपने अपने टैलेंट को निखारा है, बढ़ाया है, हर दिन कुछ नया सीख रहे हैं, तो अब आपकी कद्र होगी ही होगी। जो लोग नहीं सीखते नहीं है नया, जो लोग एक बार सीखने के बाद उन्हें लगता है अब जॉब लग गई, अब बात खत्म हो गई, उनकी ग्रोथ भी रुक जाती है। मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा जो सरकारी नौकरी में चले गए या प्राइवेट में भी चले गए, अच्छी नौकरी मिल गई, अब उन्होंने क्या किया, अब उन्होंने ग्रो करना बंद कर दिया। ग्रोथ बंद हुई। क्यों बंद हुई? क्योंकि उन्होंने सीखना बंद किया, उन्होंने पढ़ना बंद किया, उन्होंने लर्न करना बंद किया, उन्होंने इंप्रूवमेंट बंद किया। आप, आप हर दिन इंप्रूव करिए, तय कर लीजिए हर दिन कुछ नया पढ़ेंगे, कुछ नया सीखेंगे। जब तक मैंने आज कुछ नया नहीं पढ़ा, आज नया कुछ नहीं सीखा, तब तक मेरा दिन समाप्त नहीं होगा। और जब इस थॉट प्रोसेस के साथ रहेंगे तो देखेगा हर दिन कुछ नया सीखेंगे। मैं अक्सर बोलता हूं, यदि व्यक्ति खुद को एक प्रतिशत भी रोज बदलने को तैयार हो तो साल के अंत में वो व्यक्ति तीन सौ पैंसठ प्रतिशत बदला हुआ इंसान होगा। जी हां, आप 365% बदल सकते हैं। और अब आप ये नहीं कह सकते, आप में से कोई नहीं कह सकता कि मैं हर दिन एक प्रतिशत नहीं बदल सकता। बदलिए अपने आप को। क्या बदलना है? और ये तीसरा नियम है, क्या बदलना है? अपनी आदतों को बदलिए, जो बुरी आदतें हैं, नई आदतें डालिए, अपने बिहेवियर को बदलिए, बिहेवियर में जो कमियां उनको दूर करिए, अपनी पर्सनैलिटी में जो कमियां उनको दूर करिए, पर्सनैलिटी में जो ट्रेट्स हैं उनको निखारिए। हो सकता है आप अच्छे कम्युनिकेटर हो, उसको और इंप्रूव करिए। हो सकता है आप अच्छे दिखते हो और अच्छा दिखना शुरू करिए। हो सकता है आप अच्छे ना दिखते हो तो अच्छी ड्रेस में आना शुरू करिए। अपनी पर्सनैलिटी में क्या बदलाव करना है मुझे। अगर आप इंट्रोवर्ट हैं तो एक्सट्रोवर्ट कैसे बन सकते हैं? अगर आप बहुत ज्यादा एक्सट्रोवर्ट हैं और ये आपका हर्डल बन रहा है तो थोड़ा सा इंट्रोवर्ट कैसे बन सकते हैं? आपकी पर्सनैलिटी में, आपकी कम्युनिकेशन में, आपकी नॉलेज में, आपके लुक में, किस चीज में भी कोई ना कोई बदलाव करिए, हर दिन बदलिए। और तय कर लीजिए रोज रोज कोई एक बुरी आदत छोड़ूंगा और रोज कोई एक नई आदत डालूंगा। अब देखिएगा कितना बदलाव आएगा। कुछ भी, अगर आपको लग रहा है आप समय पर नहीं पहुंचते हैं, समय पर पहुंचना शुरू करिए। आपको लगता है आप आ, काम को टालते रहते हैं तो टालम टोल की आदत को बदलिए।
और सीखिए वो आदतें जो अमीर लोगों की आदतें हैं। अमीर लोग क्या करते हैं, सफल लोग क्या करते हैं, सफल लोगों ने किन आदतों के कारण सफलता पाई है, उसके बारे में जानने की कोशिश करिए। ये तीसरी चीज है कि अपने बिहेवियर में बदलाव करना। चौथी चीज, अपने सीनियर या सबऑर्डिनेट के साथ अच्छे संबंध बनाना और एक्चुअल में उन्हें क्या चाहिए, उनकी रिक्वायरमेंट क्या है, उनकी एक्सपेक्टेशन क्या है, ये अच्छी तरह पता होना। बहुत बार हम मेहनत तो कर रहे होते हैं, लेकिन हम मेहनत गलत डायरेक्शन में कर रहे होते हैं। हम कंपनी को हमसे क्या एक्सपेक्टेशन है, हमारे सीनियर्स को क्या एक्सपेक्टेशन है, कंपनी के ओनर को क्या एक्सपेक्टेशन है, हमें ये पता ही नहीं होता। और करके देखिएगा कभी अपने सीनियर से, अपने कंपनी के ओनर से, या जो भी आपके सीनियर हैं जिनको जो डिसीजन मेकिंग अथॉरिटीज हैं, उनसे बात करिए कि आखिर आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है मुझसे, आप मुझमें क्या बदलाव चाहते हैं, मुझे अपनी पर्सनैलिटी में क्या बदलाव करना चाहिए, मेरी परफॉर्मेंस और बेहतर कैसे हो सकती है, मैं क्या आप मुझसे एक्सपेक्ट करते हैं और मैं क्या ऐसा डिलीवर करूं जो आपको लगे औरों से अलग हो। और जब जब आप रेगुलरली बात करने लगते हैं, एक बार हो सकता है आपका मैनेजर आपको इग्नोर कर दे, हो सकता है एक बार आपका डायरेक्टर आपको इग्नोर कर सकते हो, हो सकता है एक बार आपका ओनर आपको महत्व ना दे, तवज्जो ना दे, लेकिन दोबारा तीसरी बार चौथी बार मेल करके, व्हाट्सएप करके, मैसेज करके कि सर मुझे बताइए, मैडम मुझे बताइए, प्लीज बताइए मुझे क्या इंप्रूव करना है, कंपनी मुझसे क्या एक्सपेक्ट करती है, मुझे ग्रोथ चाहिए, मुझे तरक्की करनी है, मुझे आगे बढ़ना है, मुझे बड़ा बनना है, उसके लिए मैं कंपनी के लिए कैसे एसेट बन सकता हूं, मुझे वो बताइए। अगर कंपनी कहती है कुछ नया सीखना, सीखिए। कंपनी कहती है कुछ आप में बदलाव करना है, बदलाव करिए और उनकी एक्सपेक्टेशन को पूरा करिए। क्योंकि हर हर कंपनी में एक अच्छे एम्प्लॉय की तलाश है, जरूरत है, वैकेंसी खाली है। बस आप अच्छे बन जाइए, आपको कभी नहीं निकाला जाएगा। और हर कंपनी में, बड़ी बड़ी कंपनी में, छोटी छोटी कंपनियों में बहुत सारी वैकेंसी रहती है, काबिल लोग नहीं मिल रहे, मेहनती लोग नहीं मिल रहे, ईमानदार लोग नहीं मिल रहे, वो गुण नहीं मिल रहे जो उस कंपनी के लिए, उस फील्ड के लिए चाहिए। आपने जब जान लिया अपने सीनियर से, अपने अंदर वो गुण डेवलप करिए और आहिस्ता आहिस्ता आप पाएंगे कि आप कंपनी के लिए एक मजबूत एसेट बनेंगे, आपकी वैल्यू बढ़ेगी, आप तक नौकरी में तरक्की कर रहे होंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे नियम है, बहुत सारी चीजें कर सकते हैं, बहुत सारे बदलाव कर सकते हैं। उसके लिए मैं समय समय पर वीडियोस बनाता रहूंगा, आपको गाइड करता रहूंगा। फिर भी कोई सवाल है, कुछ जानना चाहें, ये राइट टाइम है कि नौकरी छोड़कर Business करना है कि नहीं करना है, मैंने इस पर भी वीडियो डाला था, तो उसके बारे में आप मुझसे बात कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, मेरा फोन नंबर मिल जाएगा। दो चार पांच मिनट बात करो, डायरेक्ट बात करिए ताकि मैं आपको अच्छी तरह गाइड कर पाऊं। डिटेल में जानना चाहें तो काउंसलिंग भी ले सकते हैं, ट्रेनिंग लेना चाहें तो आप यूट्यूब के माध्यम से ट्रेनिंग मिल जाएगी। हमारा यूट्यूब के साथ टाइप हो गया है। आप देखिएगा सबसे सबसे ज्वाइन बटन है ब्लू कलर का, वहां क्लिक करेंगे, अलग अलग ऑप्शन आ जाएंगे। जो भी ऑप्शन चूज करना चाहे वो ऑप्शन चूज कर सकते हैं। वैसे ही ट्रेनिंग आपको वहां यूट्यूब के माध्यम से मिल जाएगी। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।